यहाँ पर हमें इस क्वेश्चन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है, 4.359 टू टाइम्स मल्टीप्लाई किया हुआ है, तो मैं इसको राइट कर सकता हूँ 4.359 स्क्वायर एंड यहाँ पे माइनस का साइन 1.641 टू टाइम्स मल्टीप्लाई किया हुआ है, तो मैं इसको राइट कर सकता हूँ 1.641 का स्क्वायर, ठीक है। एंड अपॉन में हमारे पास है 4.359 माइनस 1.641। तो देखिए जो ये है ना हमारे पास 4.359, इसको मैं कंसिडर कर लेता हूँ क्या ए, एंड इसको कंसिडर कर लेता हूँ बी, ठीक है। तो ये क्या बन गया हमारे पास A square minus B square. तो ये आइडेंटिटी हम यहाँ पे यूज करेंगे, A plus B multiply A minus B, ठीक है। तो देखिए क्या हो जाएगा यहाँ पे ए प्लस बी, तो ए की जगह मैं राइट कर लेता हूँ 4.359 एंड प्लस 1.641, बी की जगह मैं इसको राइट कर लेता हूँ and A minus B. A की जगह मैं फिर वही 4.359 एंड माइनस 1.641 इसको राइट कर लेता हूँ। अपॉन में हमारे पास है 4.359 एंड माइनस 1.641, ठीक है, ये है हमारे पास। तो देखिए यहाँ पे इससे मैं इसको कैंसिल आउट कर सकता हूँ क्योंकि सेम है। तो यहाँ पे मेरे पास कितना बचा, ये बचा 4.359 प्लस 1.641। इसको हम कर लेते हैं ऐड। तो ऐड करने पर ये आएगा nine one ten, five five four nine ten, three six nine ten, four one five and six, six point zero zero means six इसका रिजल्ट आएगा।